अगर आप लोग खेती करते हैं तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होने वाली है। अभी आप लोग देख सकते हैं, ये हम अपने केले के खेत में खड़े हैं और यहाँ पर खीरे की फसल लगा रखे हैं। पर इस समय जो मौसम चल रहा है ये है अप्रैल का अंतिम सप्ताह और इस समय जो हवाएं चल रही हैं ये है गर्म हवाएं, पछुआ, और ये जो हवाएं होती हैं इनको हमारे क्षेत्र में लू कहा जाता है। आपके क्षेत्र में क्या बोलते हैं इसको ज़रूर बताइएगा। और ये जो पछुआ गर्म हवाएं चलती हैं जिन्हें लू कहा जाता है, यह फसलों के लिए जहां पर ज़रूरी होती हैं वहीं पर यह फसलों के लिए हानिकारक भी होती है। तो किस तरीके से है, किस तरीके से आप लोग इनका प्रबंधन कर सकते हैं, इसी चीज़ पे हम आज डिस्कस करने वाले हैं आप लोगों से इस वीडियो में। नमस्कार, मैं हूं देव मौर्य और आप लोग देख रहे हैं Smart Kisan यूट्यूब चैनल। अगर अभी तक आप लोग Smart Kisan यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल का आइकन दबा दीजिए, जिससे आप लोगों को khetibadi से संबंधित सही सटीक और व्यवहारिक जानकारी समय-समय पे मिलती रहे। तो देखिए, सबसे पहले हम आते हैं कि जो अप्रैल का महीना होता है इसमें पछुआ गर्म हवाएं चलती हैं जिन्हें लू कहा जाता है। और ये जो हवाएं होती हैं यह ज़रूरी क्यों होती हैं? देखिए, जैसे आप लोग दलहन, तिलहन और अनाज की जो फसलें होती हैं उनकी जब खेती करते हैं, जैसे ज़्यादातर क्षेत्रों में लगाई जाने वाली फसल जो होती है उत्तर भारत में इस समय होता है गेहूं। और गेहूं जब पकना होता है तो उस समय इसे चाहिए होता है शुष्क गर्म मौसम। तो ये जो पछुआ हवाएं चलती हैं आपकी गेहूं की फसल को जल्दी से पका देती हैं। लेकिन वहीं पर अगर यह हवाएं बहुत ज़्यादा गर्म हो जाए और बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाए तो ऐसे में उस समय जो आपकी बागवानी है, जैसे इस समय आपकी आम की फसल आ रही होती है, केले की फसल है, अमरूद की फसल है, पपीते की फसल है, साथ साथ जो आपकी सब्जियों की खेती होती है ये है, तो इन पे अगर बहुत ज़्यादा जो मौसम है ये गर्म हो जाए और हवाएं काफ़ी ज़्यादा तेज़ हो जाए तो ऐसे में जो ये फसलें होती हैं इन पे विपरीत असर पड़ता है। तो आप लोग इसका कैसे प्रबंधन करेंगे और कब तक यह हवाएं आपके लिए घातक नहीं होती हैं और इनका क्या प्रभाव पड़ सकता है? तो सबसे पहले हम आप लोगों को यहाँ पर दिखा रहे हैं, जैसे जब पछुआ गर्म हवाएं तेज़ी से चलती हैं तो जो केले के पत्ते होते हैं यह फट जाते हैं। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं ना, ये नया पत्ता निकल रहा है तो ये फटा नहीं है और ये पत्ता फटेगा भी नहीं इतनी जल्दी। लेकिन वहीं पर जो पत्ते बाहर निकल गए हैं, इनके अगर पत्ते आप लोग देखेंगे तो इस तरीके से ये फट गए हैं। तो प्राकृतिक रूप से जो केले के पौधे के पत्ते की जो बनावट होती है, यह इस तरीके से प्रकृति ने इन्हें बनाया है कि अगर हवाएं चलती भी हैं और ये फट भी जाते हैं तब भी आपके केले की फसल पर कोई भी विपरीत प्रभाव नहीं पड़ता है, और अगर पड़ता है तो बहुत ही न्यूनतम प्रभाव पड़ता है। लेकिन अब जब यह हवाएं बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाती हैं तो ऐसे में आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि ये फटे तो फटे, लेकिन यहाँ से जो पत्ते हैं यह उखड़ करके गायब हो गए हैं और ये पत्ते जो उखड़ रहे हैं फिलहाल के लिए, यह देख रहे हैं आप लोग सूख गए हैं। तो ये जो सूख गए हैं पत्ते, यह भोजन नहीं बनाएंगे। अब जो केले का पेड़ होता है यह पत्तों का ही पेड़ होता है, तो ऐसे में अगर पत्ते सूख जाएंगे तो पहली बात तो ये भोजन नहीं बनाएंगे, दूसरा, इसकी वजह से जो आपके पौधे हैं ये कमज़ोर हो जाएंगे। अब और भी जब, जब मौसम गर्म होता है तो जो केले की पत्तियां होती हैं इनमें पानी की जो कमी होती है ये पड़ जाती है, जिसकी वजह से जो पत्तियां होती इस तरीके से टूट करके गिरने लगेंगी। आप काफ़ी ज़्यादा पौधों में ये आ, देख रहे होंगे। तो इसकी वजह से एक तो प्रभाव पड़ता है कि आपके जो केले की फसल की ग्रोथ होती है यह सही नहीं होती है और पौधा भोजन नहीं बना पाता है। लेकिन वहीं पर दूसरी चीज़ है कि अगर इस समय आपके केले के पौधे में फल आ रहे हैं तो क्या परिस्थिति बनेगी। देखिए, जो पौधा है ये ऑलरेडी स्ट्रेस में है, तनाव में है, तो ऐसे में जब इसमें फल आएगा तो कितना बेहतर आएगा, आप एक अंदाज़ा ही लगा लीजिए। तो जब पौधा भोजन नहीं बना रहा है, स्ट्रेस में है, तो ऐसी परिस्थिति में जो इसमें फल निकलने वाला होता है वह कमज़ोर होता है, उसमें पंजे कम लगेंगे, वजन कम आएगा और जो क्वालिटी होगी यह भी काफ़ी ज़्यादा डाउन रहती है। तो इस वजह से जब kele ki kheti की जाती है तो कोशिश ये की जाती है कि जो हमारा केले का फल है या तो वह पंद्रह फरवरी के बाद से लेकर के तीस मार्च तक आ जाए या पंद्रह मई के बाद फिर हमारा फल आना शुरू हो। तो ऐसे में जो फल की क्वालिटी रहती है बेहतर रहती है। लेकिन पंद्रह मई और अप्रैल के बीच में जो है फल आते हैं इसमें क्वालिटी कम देखने को मिलती है, वजन कम देखने को मिलता है। तो ये चीज़ें हो गई है। लेकिन अब हम जान गए हैं कि ये नुकसान करता है, अब बचाव के हमारे क्या तरीके हो सकते हैं। तो जैसा कि हम आप लोगों को बताएं कि हवाएं तेज रहती हैं, गर्म रहती हैं, तो जो आपके खेत के चारों किनारे होते हैं उसमें जो नेपियर घास आती है उसको आप लोग लगा सकते हैं, या वहां पर अगर आप लोग चाहें कोई ऐसी फसल लगाना कि जिससे हवा भी रुके और इसके साथ साथ आप लोगों को उससे पैसे भी मिल जाए, तो आप लोग सहजन लगा सकते हैं। अब जो सहजन होगा इसको थोड़ा सा घना लगाना रहेगा। अब अगर आप लोग सहजन लगाते हैं तो ये तो प्रोडक्शन देगा जिससे आप लोग पैसे भी कमा सकते हैं। दूसरी चीज़, आपके खेत के चारों तरफ यह बाउंड्री वाल का भी काम करेगा, उसमें तार वगैरह लगा करके आप जानवरों से सुरक्षा भी कर सकते हैं। और तीसरी चीज़ ये रहती है कि ने, नेपियर भी साथ में लगा दीजिए तो आपका एक दीवार बन जाएगी। तो इस वजह से जो गर्म हवाएं आ रही, आ रही हैं ये डायरेक्ट नहीं आएंगी और आपका जो खेत का हवा का प्रेशर रहेगा ये थोड़ा कम हो जाएगा, पत्तियों का फटने का जो चांस होगा ये कम हो जाएगा। अब दूसरी चीज़ ये होती है, जैसा कि हम आप लोगों को बताएं कि पौधे में जब पानी की कमी हो जाती है तो पत्तियां इस तरीके से, आप लोग एक बार नज़दीक से देखिए, यहाँ पर ये सूख गई हैं, सिकुड़ गई हैं, पानी की कमी इसमें पूरी तरीके से दिख रही है। तो ये पत्तियां इस तरीके से टूटती हैं। तो आप लोगों को क्या करना है, जैसे अगर आप लोग साउथ इंडिया में हैं तो वहाँ पर ये परिस्थितियाँ काफ़ी ज़्यादा कम बनती हैं या ना के बराबर बनती हैं, लेकिन उत्तर भारत में ये परिस्थिति ज़्यादा बनती है। तो आप लोग सबसे अच्छा उपाय ये कर सकते हैं कि इस समय अगर आप लोग ड्रिप लगाए हैं तो ड्रिप से पानी बहुत ज़्यादा चलाइए, भरपूर नमी बना करके रखिए। दूसरी चीज़, अगर हो सके फिर भी कम लग रहा हो तो आप लोग फ्लड इरिगेशन इस दौरान कीजिए जब लू चल रहा हो। तो भरपूर जब नमी बना के रखेंगे तो हवा की वजह से जो पौधे से नमी ख़त्म होगी, पानी की मात्रा कम होगी, वो कुछ ना कुछ मात्रा में बनाएगा, जिसकी वजह से जो आपका प्रोडक्शन है उतना ज़्यादा नहीं गिरेगा जितना कुछ ना करने की अपेक्षा गिरता। तो अब जब आप लोग कुछ करेंगे तो कुछ ना कुछ तो आपका जो प्रोडक्शन है ये बढ़ा हुआ दिखेगा और ये जो दो चीज़ें बताए हैं बहुत ही अच्छा काम करती हैं। और अगर कोई व्यक्ति बोलता है कि इस दौरान आप लोगों को कोई स्प्रे करके रोक सकते हैं तो ऐसा नहीं है। हाँ, कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो इस, अगर आप लोग स्प्रे करते हैं जिससे पौधे का स्ट्रेस कम किया जा सके तो वो आप लोग स्प्रे यहाँ पर कर सकते हैं। अब ये जो फसल है इसके बारे में हो गया, लेकिन आप लोगों को हम बताएं कि जो गर्म हवाएं होती हैं जब ये चलती हैं तो जो सब्जियों का रेट होता है यह ऊपर बढ़ जाता है, मतलब जो सब्जियों का रेट होता है ये ज़्यादा मिलता है। तो क्या आप लोग जानना चाहते हैं कि अगर जब पछुआ हवाएं, गर्म हवाएं चलती हैं और जिसे लू कहा जाता है, तो जो सब्जियों का रेट होता है क्यों ऊपर चला जाता है? अगर आप लोगों को पता है तो कमेंट सेक्शन में बताइए, नहीं तो आप ये बताइए कि हम वीडियो के माध्यम से उसको आप लोगों को बताएं तो उसकी भी वीडियो हम लेकर के आएंगे। फिलहाल के लिए इस वीडियो को हम लोग यहीं पर समाप्त करते हैं। मिलते हैं आप लोगों से एक नए वीडियो में, तब तक के लिए चलते हैं। जय जवान जय किसान।